सो हलो दोस्तों वेलकम बैग टू आयसार् फैंस सो दोस्तों आप लोकों को अफिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे और AG हो और अभी तक आयो स्टैनल को षभ्ये सब्सक्राइब फिलाल जो है उस application में trick से ही लोन लेने वाला हूँ और मैं trick से ही apply करता हूँ ठीक है normal से कभी apply नहीं करता अगर मुझे मिल जाता है तो उसकी part 2 वीडियो आ जाती है फिलाल मैं application का नाम बता जाता हूँ application का नाम में ECS पैसा भाई नई application है मैंने mobile number से जो है login कर रखा है लेकिन इसका link नहीं मिल पाएगा AP के file आपको telegram group पे मिल जाएगा link नहीं मिलेगा AP के file आपको telegram group में दे दूँगा वहाँ से download करके आप apply कर सकती हो यहां देख सकतो यहां apply now का option है हम इस पे click करेंगे अब यहां पूरी के पूरे चार step है पहला जाता है identify verification उसका personal information उसके बाद employment information उसके बाद जो है contact information भाई पहले पहले हम किलिक करेंगे तो पहले में हमें document upload कर देता हूँ और देखता हूँ भाई बारी बारी से next step दोस्तों यहां पर आप देख सकतो फाइनली जो है मैंने सब कुछ complete कर लिया है चारो के चारो step जो है वो मैंने complete कर लिया है अब मैं यहां पर जो है यहां पर आपको apply करने का option मिल जाता है जैसे कि आपने पहले apply क्या होगा 4pay में और SC case में तो ऐसा ही option आता है फिलाल जो है यहां पर कितने का loan मिलेगा हम apply क्लिक करेंगे ठीक है इसके एक इस रिंसोट ले लेते हैं अब बता जिता हूं भाई 3,000 का loan है 1802 पर आपके account में आएंगे भाई अगर आपने SC case से और 4pay से loan ले रखा है तो यह तीसरी company है उसकी जी हां दोसों यह तीसरी company है इसकी तो आप लोगों को और SC से और या 4 case से loan मिला है तो 101% यहां से भी मिल जाएगा क्योंकि SC और 4pay एकी company थी और यह तीसरी company इसकी launch हो चुकी है तो फिलाल जो है मुझे चारा कुछ बताने की आपको जोड़ोत नहीं है डीटेल आपको पता ही है 3000 का loan है 1800 दो पर आपके account पहेंगे 7 दि जो है आपको apply करके दिखाएंगे तो यहां एक face recording करनी है तो face recording में कर लेता हूं दोस्तों ठीक है तो successfully जो है हमने face recording कर लिया है अब directly जो है apply करेंगे ठीक है यह audit आ चुका है तो audit पर हम इस पर click कर देंगे एक बारी same ही process है दोस्तों जैसे पहला था ना 4pay में और SC case में same ही है कोई difference नहीं है जेकर थोड़ा सा loading ले रहा है अब यहां पर submit to audit और displacement मतलब same ही process है कोई भी ऐसा process नहीं है same ही process है इसमे भी जो SC case में था और 4pay में था दोनों company एक थी और यह भी company एक है मतलब यह है कि अगर यहां से वहां से loan trick से मिल गया था तो यहां से भी मिली जाएग फोर जम पले तो दोस्तों चैनल को सब्ट्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले